हेलो एवरीवन, तो आज जो यूकेपीएससी के द्वारा आपका गवर्नमेंट पॉलिटेक्निक लेक्चरर की 525 पोस्ट के लिए जो आपका नोटिफिकेशन है वो जारी कर दिया गया है, तो उसी को आज हम डिस्कस करेंगे। और क्योंकि ये चैनल बेसिकली फोकस्ड है आपका civil engineering को लेके, तो उस चीज़ को ही हम ज़्यादा से ज़्यादा फोकस करते हुए चलेंगे। तो यहाँ पर अगर हम टोटल नंबर ऑफ पोस्ट की बात करें तो 525 पोस्ट हैं, जिसमें आपकी डिफरेंट डिफरेंट इंजीनियरिंग फील्ड जैसे मैकेनिकल, Civil, आपका इलेक्ट्रिकल, इलेक्ट्रॉनिक्स, इसके अलावा आपका फिजिक्स, केमिस्ट्री, फार्मेसी, इन सब की भी टोटल नंबर ऑफ 525 पोस्ट है। बट अगर हम civil engineering की प्रॉपर बात करें तो यहाँ पर आपकी टोटल नंबर ऑफ पोस्ट है 103। तो यहाँ पर जो बेसिकली इस वीडियो में मेन मेन चीज़ें हमने डिस्कस करनी है, जो बच्चों के दिमाग में कोई भी नोटिफिकेशन आते हुए आते ही जो क्वेश्चंस उठते हैं, एक तो कब ये फॉर्म फिल होना स्टार्ट होगा, कब इसकी लास्ट डेट होगी, कब तक इसमें हम संशोधन कर सकते हैं, क्या इसमें eligibility criteria रहेगा, कितनी नंबर ऑफ पोस्टें रहेंगी और क्या इसका syllabus रहने वाला है। तो यही आपके सवाल रहते हैं, क्योंकि अगर मैं इस पूरे जो आपका नोटिफिकेशन है इसको डिस्कस करने लग गया तो 103 पेज का एक टोटल नोटिफिकेशन है, बट हम फोकस करेंगे हमारी मेन मेन चीज़ों पे। तो देखिए यहाँ पर साफ साफ लिखा है जो विज्ञापन प्रकाशन की तिथि है वो है आपकी 23 जुलाई, मतलब जो आज है इसका जो नोटिफिकेशन है वो जारी कर दिया गया है। ऑनलाइन आवेदन पत्र भरने की अंतिम तिथि तो 12 बजे 12 अगस्त तक आप 12 अगस्त तक जो लास्ट डेट है फॉर्म फिलिंग की आपकी वो क्या है, 12 अगस्त। तो लास्ट डेट जो आपकी है वो 12 अगस्त है, ठीक है। तो 12 बजे तक आप इसमें फॉर्म को भर सकते हैं और 23 जुलाई से फॉर्म भरने स्टार्ट हो जाएंगे, ठीक है। आवेदन शुल्क net banking, debit card, credit card, UPI द्वारा जमा करने की अंतिम तिथि, जो अब आपके चार्जेस रहते हैं तो वो भी आपने 12 अगस्त को ही जमा कर देना है। तो लास्ट डेट बोलो, लास्ट रजिस्ट्रेशन डेट बोलो या last date of fees submission बोलो, तो वो दोनों आपकी क्या रहने वाली हैं, 12 अगस्त ही रहने वाली हैं। इसके अलावा अगर हम बात करें आपके ऑनलाइन ऑनलाइन आवेदन पत्र के संशोधन ऑब्लिक परिवर्तन करने की तिथि, अब माना किसी का जो फॉर्म भरना है उसमें थोड़ी दिक्कत आ जाती है, कुछ गलतियां वो कर देता है, तो अगर उसको उसमें क्या करने हैं, कुछ संशोधन भी करने हैं तो 18 अगस्त तक वो क्या कर सकता है, इसमें संशोधन कर सकता है। अब अगर हम डिप्लोमा लेक्चरर की बात करें तो मिनिमम जो एजुकेशन qualification है यहाँ पर वो आपकी रहने वाली है बीटेक। आपको क्या करा होना चाहिए, बीटेक करा होना चाहिए, जो भी आपके इंजीनियरिंग फील्ड से रिलेटेड कैंडिडेट है। मतलब जो अगर हम civil engineering की बात करें तो उन्होंने civil engineering से बीटेक करा होना चाहिए। अब दूसरा सवाल ये आता है कि कौन कौन से बच्चे इसके लिए एलिजिबल हैं। अब देखो ये इस थर्ड पॉइंट को यहाँ पर फोकस करिएगा। अभ्यर्थी यह सुनिश्चित कर लें वह ऑनलाइन आवेदन पत्र भरने की अंतिम तिथि अर्थात दिनांक 12 अगस्त, जो हमने देख ली है कि जो 12 अगस्त आपकी लास्ट डेट है, तक विज्ञापन में वर्णित अनिवार्य शैक्षिक अर्हताएं एवं अन्य अर्हताएं अवश्य धारित करते हूँ। अभ्यर्थी की शैक्षिक अर्हता के संबंध में परीक्षा परिणाम घोषित होने की तिथि, रिजल्ट डिक्लेरेशन डेट। अब देखो, अब यहाँ पर बहुत बच्चों का ये है कि जो आपका जैसे उत्तराखंड के बच्चे भी हैं तो वो बोलते हैं कि सर हमारा रिजल्ट है, हमारा रिजल्ट, हमारा जो रिजल्ट है वो आउट हो चुका है, ठीक है। पर यहाँ पर एक चीज़ ये लिखी गई है कि वह तिथि मानी जाएगी जो रिजल्ट डिक्लेरेशन की डेट है। अभी देखो आपका जो रिजल्ट आया होगा वो ऑनलाइन आया होगा, है ना, तो रिजल्ट डिक्लेरेशन की डेट वह तिथि मानी जाएगी जो अंक पत्र पर निर्धारित की तिथि, मतलब मार्कशीट इशूइंग डेट। अब आपका जब मार्कशीट इशू होता है, ये तो आपका रिजल्ट डिक्लेरेशन हुआ जो आपका सिंपल जो ऑनलाइन आपका रिजल्ट आया। अब आप लोग इस फॉर्म को भर सकते हो, ये नहीं हो रहा, ये नहीं है कि अभी नहीं भर सकते हो, पर इसके लिए क्या होना चाहिए कि जो आपका 12 अगस्त है, 12 अगस्त से पहले आपकी, क्योंकि जो लास्ट डेट है फॉर्म फिल करने की वो 12 अगस्त है, तो 12 अगस्त से पहले पहले आपको मार्कशीट इशू हो जाए, है ना। तो उसमें क्योंकि जब मार्कशीट आपकी आती है तो उसमें लिखा रहता है मार्कशीट इशूइंग डेट, तो वो डेट से उनको मतलब है, उनको ये मतलब नहीं है कि आपका रिजल्ट आउट हो गया, डिक्लेयर हो गया। तो ये चीज़ सुनिश्चित कर लें कि आपकी जो मार्कशीट इशूइंग डेट है वही आपकी क्या मानी जाएगी, आपकी मानी जाएगी कि जो आपका रिजल्ट की डिक्लेरेशन डेट है, ठीक है। अतः अभ्यर्थी यह सुनिश्चित कर लें कि ऑनलाइन आवेदन पत्र से qualification डिटेल के विवरण में रिजल्ट डिक्लेरेशन डेट के कॉलम में संबंधित शैक्षिक अर्हता के अंक पत्र निर्गत होने की तिथि मार्कशीट इशूइंग डेट का ही अंकन हो। तो मतलब जो आपकी मार्कशीट इशूइंग डेट है उन्हीं से उनको मतलब है। तो इसके लिए आप लोग क्या कर सकते हैं, देखिए आप लोग अपने रेस्पेक्टिव कॉलेज में जाके ये बता सकते हैं कि ये ये हमारा फॉर्म आया है और इस तरीके से इसमें, क्योंकि आपका रिजल्ट तो ऑलरेडी आउट हो चुका है, तो आप ये रिक्वेस्ट कर सकते हैं कि आप हमें चाहे अभी के लिए प्रोविजनल ही सही, या हमें जो अगर वो फाइनल दे सकते हैं तो फाइनल, तो हमें आप क्या करें मार्कशीट प्रोवाइड करा दें जिससे हमें एक मार्कशीट इशूइंग डेट मिल जाए और उस डेट के बेसिस पर ही आप लोग इस फॉर्म को फिल कर सकते हैं। तो अभी ये नहीं है कि जो अभी जस्ट पास आउट बच्चा है वो भर सकता है नहीं भर सकता है जी, वो अभी तक, अभी तक अगर हम बात करें तो अभी उसके पास कि अगर जब तक उसके बाद रिजल्ट ना आ जाए या रिजल्ट इशूइंग डेट ना आ जाए तब तक वो इस फॉर्म को फिल नहीं कर सकता है। तो अगर उनका रिजल्ट इशू उनको 12 अगस्त से पहले पहले हो जाए तो वो लोग एलिजिबल ऑटोमेटिकली इस फॉर्म के लिए हो जाएंगे, ठीक है। इसके अलावा भी किसी को कोई और डाउट होगा तो पूछ सकता है, क्योंकि जैसा जैसा चीजें यहाँ पर लिखी है वही चीज को हम फोकस कर रहे हैं। अब ऐसा नहीं कि आपको खुश करने के लिए बोल दिया हाँ कि आप लोग का रिजल्ट आउट हो गया आप भर सकते हैं, नहीं, क्योंकि साफ साफ लिखा है रिजल्ट डिक्लेरेशन डेट वह तिथि मानी जाएगी जब मार्क इशूइंग डेट, आपको जब मार्कशीट क्या होगी इशू होगी, ठीक है। इस चीज को भी आपने फोकस करना है, ठीक। अब थोड़ा और आगे चलते हैं, जो इंपॉर्टेंट हमारे लिए नोटिफिकेशन है रिगार्डिंग civil engineering अगर हम बात करें तो और क्या-क्या चीज़ है जो आपको ध्यान में देनी है, ठीक है। तो वो ये है कि आपकी नंबर ऑफ पोस्ट कितनी है, ठीक है। तो अगर हम civil engineering की बात करें तो टोटल 525 है, पर अगर हम civil engineering की बात करें तो यहाँ पर 103 पोस्ट, नंबर ऑफ पोस्ट जो है 103 है, ठीक है। और जो आपका वेतनमान है वो पंद्रह छः सौ से thirty nine, thirty nine thousand one hundred grade pay का है, चौवन सौ ग्रेड पे रहता है इसमें, ठीक है। ये सारी चीज़ें आपको पता ही है, तो ये तो बात की चीज़ें होगी क्या रहने वाला है। पद का स्वरूप आपका राजपत्रित, मतलब आपका गैजेटेड ऑफिसर का जो रहेगा पद रहेगा इसमें, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें तो इसमें नंबर ऑफ पोस्ट के रिगार्डिंग हो गई, ठीक है। अब इसमें भी अगर हम आगे को बढ़ें थोड़ा सा, तो और क्या-क्या चीज़ें हैं, क्या-क्या आपकी जो 103 पोस्टें हैं उसके बारे में अगर हम बात करें, ठीक है। अब यहाँ पर अगर हम एज लिमिट की बात करें तो देखिए एज लिमिट क्या है यहाँ से 21 से 42 ईयर, जो 21 से 42 ईयर इसमें क्या रहने वाली है, एज लिमिट आपकी रहने वाली है, ठीक है। और टोटल नंबर ऑफ पोस्ट जो आपकी रहने वाली है वो रहने वाली है 103, ठीक है। टोटल नंबर ऑफ पोस्ट आपकी रहने वाली है 103 और जो एज लिमिट है आपकी वो रहने वाली है आपकी कितनी, 21 से 42 इयर्स की, ठीक है। तो एज लिमिट का भी आपको आइडिया मिल गया, क्योंकि मैंने वही चीज़ बताई क्या क्या चीज़ें हमें फोकस करनी है। और अगर हम नंबर ऑफ पोस्ट की बात करें तो यहाँ पर देखिए जनरल कैंडिडेट की आपकी जो है 49 पोस्ट रहने वाली है। उत्तराखंड महिला जो उत्तराखंड आपका जो महिला का वाला रहता है उसमें 15 पोस्ट आपकी रहने वाली हैं। इसी तरीके से अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति, इन सबके भी पोस्ट दिए हैं 24/7 गर्ल्स की। ऐसी ही जनजाति में 4 और 1, ऐसी ही अन्य पिछड़ा वर्ग में 17 एंड 05, आर्थिक रूप से मतलब जो ई डब्ल्यू एस वाला है 9 और 3। तो इस तरीके से जो टोटल नंबर ऑफ पोस्ट आपकी आ जाती है 103 नंबर ऑफ पोस्ट टोटल आ जाती है। तो और जहां जहां आपकी जो जो नंबर ऑफ पोस्ट है साथ साथ आपकी और भी लिखी हुई है, ठीक है। तो ये बात होगी किसकी, हमारी क्या eligibility criteria रहने वाला है। तो एज लिमिट में आपका 21 से 42 ईयर रहने वाला है। उसके अलावा जो नंबर ऑफ पोस्ट है आपकी 103 है, और जो आपकी इसमें अनारक्षित मतलब जनरल कैटेगरी में है तो वो आपके 49 पोस्ट हैं, ठीक है। और अलग-अलग कैटेगरी वाइज आपकी पोस्ट दे रखी है, ठीक। इसके अलावा अब जो हमारा नेक्स्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है, क्योंकि हमने देखो डेट, डेट की बात कर ली है, कब आपका डेट स्टार्ट हो रहा है फॉर्म फिलिंग, एंड डेट हमने बात कर ली है, कौन फॉर्म भर सकता है ये हमने बात कर ली है, मिनिमम qualification क्या होनी चाहिए ये हमने बात कर ली है, और जो आपकी एज लिमिट है उसकी हमने बात कर ली है, नंबर ऑफ पोस्ट की हमने बात कर ली है, और number of post for different category इसकी भी हमने बात कर ली है। अब अगर हम बात करें इसके syllabus की, हम इसकी अगर बात करें किसकी, syllabus की, तो इसका जो syllabus है, ठीक है, उसमें आपका टोटल अगर हम रिटर्न जो आपका ऑब्जेक्टिव पेपर रहने वाला है उसकी बात करें तो टोटल आपका 400 मार्क्स का इसका पेपर रहने वाला है, ठीक है। तो 400 मार्क्स के अराउंड इसका जो है पेपर रहने वाला है टेक्निकल वाले पार्ट में, ठीक है। और उसमें जो syllabus रहने वाला है बेसिकली वो क्या रहने वाला है, वो क्या रहने वाला है, वो रहने वाला है हिंदी और टेक्निकल, ठीक है। तो हिंदी और टेक्निकल का इसमें बेसिकली syllabus रहने वाला है, ठीक। तो यहां पर आप देख सकते हो लिखित परीक्षा योजना, अब ये केवल क्या है देखो सामान्य अंग्रेजी केवल प्रवक्ता भौतिक रसायन गणित एवं मॉडर्न ऑफिस मैनेजमेंट के सेक्रेटरी वो हेतु, ठीक है। और अगर हम हिंदी की बात करें तो हिंदी में आपके आने वाले हैं अधिकतम अंक हंड्रेड क्वेश्चन और दो आवर का इसमें टाइम रहने वाला है। और जो आपका इंग्लिश वाला पेपर है वो केवल और कैटेगरी के लिए, बाकी जो हमारा आवेदित विषय है वो आपका 300 मार्क्स का। तो ये आपके 300 मार्क्स का, अगर हम civil engineering की बात करें तो 300 मार्क्स का आपका टेक्निकल रहने वाला है। ये ऑलरेडी हम डिस्कस भी कर चुके हैं, जिसमें 150 आपके टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चन रहेंगे और दो मार्क्स का हर एक क्वेश्चन रहेगा, तो टोटल 300 मार्क्स हो गए, ठीक है। और वहीं अगर हम हिंदी की बात करें तो हिंदी में जो आपके 100 क्वेश्चन रहने वाले हैं और हंड्रेड, हंड्रेड क्वेश्चन रहने वाले हैं और साथ ही आपको दो घंटे का इसमें भी टाइम मिलने वाला है। और यहाँ पर जो टाइम मिलने वाला है थ्री आवर। अब थ्री आवर मतलब आपको 180 मिनट में 150 क्वेश्चन, तो क्वेश्चनों का जो वेटेज रहेगा वो थोड़ा बहुत न्यूमेरिकल भी रह सकता है और साथ साथ आपके थ्योरेटिकल, तो दोनों का बैलेंस्ड देखने के लिए मिल सकता है। क्योंकि ऐसा नहीं है कि आप टाइम के हिसाब से बात करो तो मिनट ज़्यादा है और क्वेश्चन के नंबर कम है, ठीक है। तो इसके लिए हम एक डिटेल्ड वीडियो बताएंगे किस किस तरीके से क्वेश्चन आपके आ सकते हैं, किस किस तरीके से चीज़ें हो सकती हैं। तो ये टोटल जो आपका है 400 मार्क्स का पेपर रहने वाला है, ठीक है, 400 मार्क्स का पेपर रहने वाला है। उसके बाद जो आपका इंटरव्यू होगा वो आपका 50 मार्क्स का होगा। तो इसके पूरे बेसिस पर आपका क्या बनेगा, आपका रिजल्ट बनेगा, ठीक है। उसके बाद अब हम डायरेक्टली अगर बात करें किसकी, syllabus की, अगर हम डायरेक्टली बात करें किसकी, syllabus की, तो हिंदी के syllabus को अगर हम पहले देख लें, हिंदी के syllabus को अगर हम देखें तो हिंदी के syllabus में आपको ये साफ साफ टेन पॉइंट दे रखे हैं। वर्ण विचार, हिंदी शब्द, हिंदी शब्द रचना, हिंदी शब्द रचना टू, पर्यायवाची विलोम, उपसर्ग, ये सब चीज़ें, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें आपको पढ़नी ही पड़ेंगे। वाक्यांश के लिए एक शब्द, अशुद्धिशोधन, लोकोक्ति, मुहावरे, विराम चिन्ह, व्याकरण विचार, ये सारा तो ये रहने वाला है आपका हंड्रेड मार्क्स का। तो हिंदी भी काफ़ी इंपॉर्टेंट पार्ट या इंपॉर्टेंट रोल लेने वाला है आपके सिलेक्शन में। तो सौ क्वेश्चन सौ मार्क्स आपका यहाँ पर हिंदी का रहने वाला है, ठीक है। तो ये तो बात रही हिंदी की। और अब वहीं अगर हम बात करें अपने टेक्निकल syllabus की, किसके टेक्निकल syllabus की जो आपका रहने वाला है, क्योंकि इसमें जो मिनिमम क्राइटेरिया है, अब देखो आप जितने भी एग्जाम देते हैं कुछ उसमें एडिशन आपके होने वाले हैं, खासकर सबसे पहला स्ट्रक्चर एनालिसिस। तो अभी तक आप जैसे JE लेवल के या SSC-JE वगैरह देते थे, ठीक है, तो वहाँ पर ये आपको देखने के लिए मिलता, पर AE में ऑलरेडी होते हैं सारी चीज़ें। तो स्ट्रक्चर एनालिसिस आपका देखने के लिए मिलने वाला है। Surveying and estimation, building technology, construction and management, strength of material, fluid mechanics, ठीक है, फ्लूइड मैकेनिक्स भी आपका है। इसके अलावा soil mechanics and foundation engineering, transportation में देखिए यहाँ पर हाईवे, रेलवे भी है और एयरपोर्ट का भी कुछ पार्ट दिया गया है। देखिए तो यहाँ पर, यहाँ से अगर आप देखेंगे कहीं यहाँ पर से रेजिस्टेंस टू ट्रैक्शन, ये रेलवे इंजीनियरिंग, तो यहाँ से आपकी रेलवे इंजीनियरिंग का भी ये पार्ट है और साथ साथ एयरपोर्ट का भी कुछ पार्ट यहाँ पर पूछा गया है, ठीक है। तो हाईवे ट्रांसपोर्ट इंजीनियरिंग में भी हाईवे, रेलवे एंड एयरपोर्ट तीनों आपका पूछा जाएगा। इसके अलावा इन्वायरमेंटल इंजीनियरिंग है, ठीक है, इन्वायरमेंटल इंजीनियरिंग का आपका पूरा सिलेबस है। उसके अलावा design of concrete structure, design of steel structure and water resource engineering, तो इसमें भी आपका जो आपका हाइड्रोलॉजी वाला पार्ट है प्लस जो आपका इरिगेशन वाला पार्ट है वो सारा कवर होने वाला है, ठीक है। तो ये तो आपका प्रॉपर सिलेबस हो गया किसका, civil engineering का। तो देखें तो एक तरीके से सबका सब जो आपके सब्जेक्ट आप पढ़ते हो थ्रू आउट बीटेक में वो लगभग सारे ही कवर किए गए हैं। तो लगभग आपके जितने भी सब्जेक्ट हैं, ग्यारह सब्जेक्ट जो मोटे मोटे हैं, इनके भी जो पार्ट हैं वो अलग अलग तरीके से हैं, तो ग्यारह सब्जेक्ट का आपको प्रॉपर जो है सिलेबस दिया हुआ है, ठीक है। तो ये सारा का सारा आपका सिलेबस है जो आपका 300 मार्क्स का और डेढ़ सौ क्वेश्चन का रहने वाला है, ठीक है। तो ये आपका जो इंपॉर्टेंट पॉइंट थे रिगार्डिंग नोटिफिकेशन, क्योंकि 103 पॉइंट में आपकी हर ब्रांच का हर स्ट्रीम का अलग अलग दे रखा है, तो वही सारा दिया है। तो जो मेन पॉइंट है वो मैंने आपके सामने डिस्कस कर दिए हैं। सबसे पहला आपको मैंने बता ही दिया जो आपकी डेट है, एज लिमिट है, कौन कौन भर सकता है, eligibility criteria क्या है, ठीक है, आपका सिलेबस क्या है, नंबर ऑफ पोस्ट क्या है, डिफरेंट डिफरेंट कैटेगरी में क्या पोस्ट है और क्या क्या आपका पेपर रहने वाला है, क्या उसका सिलेबस रहने वाला है। तो यही पॉइंट अभी जो मुझे इंपॉर्टेंट लगे, जो मेरे को डिस्कस करने चाहिए कम टाइम में, वो ये हैं। और इसके अलावा कोई भी आपको अगर डाउट आता है कि हाँ क्या हो सकता है, खासकर civil engineering के लिए, तो आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं, ठीक है। Thank you.